हाँ जी देखो जी अगला कोश्चिन एक्जाम्पल नंबर 11 और वो है अपका F एक फंक्शन देरका R से माइनस पाइबाइट टू कोमा जीरो और F एक्ष जह है वो अपके पास है 10 इन्वर्स 2X माइनस X स्क्वेर प्लस लेमडा ठीक है ना F फंक्शन इदी ओन टू है तो लेमडा बिलॉंस तो लेमडा किस इंटरवल में होगा आसे माइनस किसे च्वेल्स लेमडा लाइस इन दाइंटरवर तीसरी पर कर रहे हैं कुछ पर डोमेन क्या दरका है और 10 inverse की value कहां से कहां तक होती है minus 5 by 2 open interval 10 inverse के अंदर जब x की value negative रखते है minus infinite से 0 रखते है तो minus 5 by 2 से 0 आएगा और जब 0 से infinite रखते है तो 0 से 5 by 2 आते हैं तो अपने को ऐसा चाहिए ऐसा ऐसा चाहिए ठीक ना तो बता होची कहसे कब आएगा ऐसा quadratic की value minus infinite से 0 होना चाहिए तो इसका मत्राइट की value minus infinite से 0 होना चाहिए तो बताए ठीक है तो इसको उधर लेजो तो किता आगे एक स्क्वाइर minus 2x minus lambda 2x ठीक है तो यह आगे आपका x minus 1 का square minus lambda minus 1 ठीक है सारा होना थी है सारा याद है ना सारे का मतलब यह value 0 भी आनी चाहिए 0 भी आनी चाहिए क्योंकि जब 0 आएगी यह पूरी value जब 0 हो जाएगी तब ही 10 invert 0 अपने खो 0 मिलेगा ठीक है तो ऐसा कब होगा जब lambda minus 1 हो जाए minus 1 या minus 1 से सिर्व minus 1 ही आएगा क्योंकि minus 1 से बढ़े होने पर क्या होगा फिर तो यह बेशा positive 1 लेजए फिर 0 कभी आएगा इनी तो सिर्फ और सिर्फ lambda की value किती आएगी minus 1 आएगी तो answer क्या आजाएगा आपका नोनी थोड़ी आएगा फज्टी आएगा नोनी थोड़ी आएगा क्या बोला lambda lies in the interval lambda कौन से interval में है इंटर्बल ओफ लेम्डा फोड़ी पूछा है पास समझा रही है कि interval of lambda होता तो तो कुछ है ही नहीं interval of lambda इसने पूछा लेम्डा lies कौन से interval में है तो कौन से interval में है इस interval में आजाएगा ठीक है next बोड़ दुना मत मानक की टीशिट आप में है अगला कुछी कौत इन्वर्स 2 रज़ पूवर रप्स 1 2 रज़ प्स 1 अपन 2 रज़ प्वर र कौत इन्वर्स 2 raise to power r plus 1 plus 1 upon 2 raise to power r cot inverse ठीक है तो यार ये video lecture में ये आवाज अच्छे नहीं लगेगी बस माक्की सब ठीक था ठीक है तो कितना होन गया ये वैला ये अगया अपका r equal to 1 to n 10 inverse में चेंज कर दू 10 inverse में क्या आजा है अगर 10 inverse में 2 power r upon actually तो 1 plus 2 raise to power r सही है अब सिग्मा वाले में तो एक ही फॉर्मूला लगता है ऐसा है ना 10 inverse x minus 10 inverse y equal to किता हो देट 10 inverse x minus y upon 1 plus xy ऐसा कुछ लगा ना अपने को ठीक है ना limit n tends to infinite r equal to 1 say n 10 inverse है ना और नीचे आपके पास आया 1 plus 2 raise to power r 2 raise to power r plus 1 है अच्छा इसका और इसका difference केता होगा 2 raise to power r हो जाया 2 की पावर r plus 1 minus 2 की पावर r उपर लगता है 2 की पावर r plus 1 सही है ना 2 की पावर r common है अदर 2 minus 1 1 हो जायागा ठेक है तो कितना बन गया है अबला कि पास limit n tends to infinite r equal to 1 say n 10 inverse 2 raise to power r plus 1 minus 10 inverse 2 raise to power r ऐसा आगया सही है अब रखते हैं रखाओ जी value 1 रखा किता है 1 रखने पर और किता है 10 inverse 1 रखा तो 10 inverse 4 हो गया ना minus 10 inverse 2 आगे 2 रखा किता है 10 inverse 8 10 inverse 4 सही है और लास्ट में 10 inverse infinite पर जैदा है यह cot inverse 2 cot inverse 2 10 inverse 1 by 2 रखा आगे 10 inverse 1 by 2 रखा रखा किता हो अट में 10 inverse 1 by 2 एक यह बात नोर कोरो गताः प्रड़कोंट आगे एड़ लाल दो लाल बाल पार। पर हाँ मेटाई ले इकने कुरिशन, rua सִव्पने ले मतारी k 40 झ plus sin inverse sin x equal to cos x. चीकने यदरेके जापको. चीकने यदरेके जापको. यह तो किस से करेंगे, ग्राफ से कर लो कुछा है, कि minus pi by 2, 2 pi by 2 ना इसका ग्राफ ऐसे बन जाएगा, sin inverse sin है, ऐसे होदा है, लेकिन modulus का कैसे बन जाएगा, यह तो सब्का कुछ्छन आ गया है, ऐसे बन जाएगा, अच्छा, यह point किता है, यह line y equal to x होती है, तो आगया, pi by 2, pi by 2 यह आगया है, सही है, तो cos x का ग्राफ कैसे बना होगा, इसी interval में, cos 0 किता होता है, तो आगया, यह cos का ग्राफ हो जाएगा, कदब, दो solutions हाजएएगा, अनियु कर दो दो आगया है, इसे बना होकी है, ए पाएगभों होग वाएग-इस, झाल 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 तो कोस्टन को चौत इन्वर्स में रणिन देते हैं अपन तो किस में करेंगे 10 इन्वर्स में कर लेते हैं तो इसको लिखा 10 इन्वर्स थीक है कितना होगा यह तो बाए 9 एना ऊपर किता है 2 नीचे 9 तो किता होगा 1 प्लस 8 और उपर 2 है उसकतम होगा अगे किता है किता है कि 10 इन्वर्स नीचे किता है कि 33 ना 1 प्लस 4 इंटो 8 और उपर 8 मैनस 4 और प्लस 10 इन्वर्स नीचे किता है 129 तो 1 प्लस 8 इंटो 16 ऐसा होगा यह उपर 16 मैनस 8 और यह चलता जाए ऐसा अचा ऐसी बता दो क्या क्या बचेगा फाइनली क्या बचेगा इजर 10 इन्वर्स 4 आएगा इदर मैनस 10 इन्वर्स 4 कट जाएगा एक तो यह बचेगा और इदर से क्या बचेगा 10 इन्वर्स इंफाइन तो पहले वाले यह आंसर आगया ना पहले वाले का अंसर केता है था 4 इन्वर्स 2 10 इन्वर्स 1 बैट 2 ठीक है अगला सर पैसेज बेस्ट प्रॉब्लम्स अब मनकी टी-शिट आजमने आगे तो ऐसे आवाजे तो आदीन थी इसे थोड़े बड़े हैंसा अब लिखा हुआ है F, F जो है can be a real valued function defined on R such that, such that F of x अरे तुम परिवारिक बाते बाद में करना है F of x equal to sin inverse sin x plus cos inverse cos x first question है F of 10 की value, option है 6 pi minus 20, 7 pi minus 20, 20 minus 6 pi, 20 minus 6 pi, अगला area bounded by y equal to F of x, x axis अगर देर रैका pi by 2 less than equal to x less than equal to pi, लिकना 1st अब की पास हा pi square upon 4, 2nd pi square upon 2, 3rd अब का pi square, 4th अब का pi square upon 8, or 3rd number of values of x in upper interval 0, 3. So, that f x is integer 1, 2, 3, 0, लोगा गै की डिक उसो टाराग के डडाल थर आप MONोचण के लिक होेगि कुछर अपना, भी डारे के डे रोच्छरा सहां ग ser सी केश लिएका, devenुछर पर का DAVID निएकि छिक, लोग्सरा करbशने, का Лद का झारे के लिएके भी का लिएको लिएके ठीक है तो पहला तो आप राजी राजी कर लोगे ना पहला कॉश्चिन दे f of 10 f of 10 का मतला sin inverse sin 10 plus cos inverse cos 10 3 pi से थोड़ा सा आगे हो गई तो sin वाले की value कित्ती होती है 3 pi minus x cos inverse cos 10 2 pi plus x नहीं होता है या क्या होता है 0 से pi तक तो x आता है pi से 2 pi 3 pi से थोड़ा सा आगे है 4 pi minus x तो 4 pi minus 10 ठीक है तो कितना होगा सा 7 pi minus 20 answer second है area bounded by y equal to f x x axis और x का interval आपको दे रखा pi by 2 से pi में अब बताओ pi by 2 से pi में f x कित्ता आ जाएगा pi by 2 से pi में sin inverse sin x की value ठीक है और cos inverse cos x x x यहाए तो f x equal to pi हो गया बताओ y y equal to f x y equal to pi आ गया अब इसका diagram बना लो एक तो क्या है x equal to pi by 2 x equal to pi by 2 लाइन ऐसे बनेंगे चाहिए x equal to pi यह गया और क्या है x axis x axis यह रहा और function का graph y equal to pi कैसे बनेगा y equal to pi x axis के parallel लाइन यह y equal to pi हो जाएगा तो यह height तो कित्ती हो गई आपके pi हो गई ठीक है और यह कित्ता हो गई आपका pi by 2 तो answer किता हो गया सब पाई square upon 2 हो जाए यह तो कर दो पैसे तो करी लेगी यह हो गया ठेके ना अच्छा अगला मेठा दे नम्र भ्ल्य सोफ लेगी 0,3 ठीक है? तो तोड़ा तड़ी करनी पड़ेगी पहले तो 0 से 5 by 2 तक आज़ो 0 पे open 5 by 2 पे close मताओ जी, fx की value किती है जाएगी? 0 से 5 by 2 में 0 से 5 by 2 में ये भी x है वो भी x है, किती है? 2x है ठीक है? फिर कहां से कहां तक चले 5 by 2 से बस इतने में तो काम ही हो जाएगा 5 by 2 से 5 जो लग बेट दिया ठीक है? उसमें value किती है थी? पाई आई थी सही, ये fx की value आगई इधर तो लफडाई नहीं रहा अपने को तो कहां तक जाना? 3 तक जाना है तो 3 तक का तो काणिकत है यहां तक देखना अपने को ठीक है न? पाई बाई 2 कितना होता है? 1.57, 1.57 रखा? 1.57 into 2 3.14 आगया तो इसका मतलब यह value कहां से कहां तक आ रही है? 0 से 3.14 तो fx की value overall उस interval में 0,3 में कहां से कहां तक रही है? 0 से 3.14 इसको भी open मिलना थे क्योंकि πाई अपने को लेना नहीं और क्या है? उदर से कितना है? पाई तो union यह आया? चेके न? यह सेंट्रोल में कितना इंटीजर्स है? 3 3 पी दो है? 1,2,3 3 इंटीजर्स है फताँ ठीके? इंटीजर्स अबस्क्राइक्कराइक्ष्णंटीजर्स है? यह से नहीं दो है? यह स्टाइक्राइक्ष्ण। ठीके, अगला पैसे, अगला पैसे, एसा देरका, alpha equal to 4x square, minus 4x plus 70, और नीचे 7 plus 4x, minus 4x square, ठीके न, और आप, y equal to a, और minimum of y जो है, वो alpha है, और बीटा आपको देरके, greatest integer of ठीके, ये आपका greatest integer function है, ठीके, ये आपका greatest integer function है, first part, आपको alpha plus beta की value निकाल ली है, second आपको निकाल ला है, k belongs to, ये आपको ऐसा देरकाओ की alpha, beta हो, then least value, least integral value, integral value of k for which, f x equal to tan inverse sin of k cos x, has its range, this, ये देरके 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 देरके, ये आपको गाज को फट रहीं बात ciao बात ऑच है human ठीक है तो उपर वाला कैसे करें ऐसा मिनिममम अफ दिस बनाओ ओपर 4x कर नीचे 4x कर कुछ होल्ट कर जैसा बनाने की कोशिश वैसे तो तुम क्या करता है इसको इदर लेके जाते हो सबको इदर लेके जाते हो दिए ग्रेटर दन इकल टू जरो बाहर से बाहर जाएगा उससे पहले कुछ और पंगा करने की कोशिश कर लिए अगर तो लंबा ही पका ही है y उपर वाला किसका होल्ट स्क्वेर है 2x-2 का होल्ट स्क्राइब आगे कितना पर जाया सब प्लस 13 आजाए इसमें काम करते हैं पहले 4 कोमन लेलो यार x-2-x-17 सही है अच्छा नीचे भी एक बार माइनस 4 कोमन ले तो अंदर आएगा x-2-x-7-4 सही है जा जाए बार सही है आज इसको स्क्राइब चलो अलग लिख देते हैं न सिर्फ इस ही इसी काम करना है पलस 7 पढाया है प्लस 7 पढाया हैよろしく जाए अच्छा याया इसी को सफ़ाए एक्स माइनस 1 बाइ-2 का इसी का होल्ट स्क्राइब और uy स्क्राइब आगे क्या है x2 minus x2 आएगा plus 1 by 4 आएगा minus 1 by 4 कर देते हैं नीचे भी ऐसे ही कर देते हैं 4 और यह आगा x minus 1 by 2 का square minus 1 by 4 plus 7 अच्छा आप उपार आपके पास आगा इसको open करने हैं 4 into x minus 1 by 2 का square minus 1 plus 17 16 इसको अंदर multiply कि यह किता आगे यह बला 1 or plus 7 8 आगे minus 4 into x minus 1 by 2 का square यह आगे सही है कोई बदी मुद काट देंगे आप तो मुझे बताँ इसकी minimum मेली कब आई है minimum तब आई है जब नीचे वाला ज़्यादा हो बहुत ज़्यादा हो ओपर वाला बहुत कम हो यह दोनों तो एक्जेस है x equal to 1 by 2 पे नीचे वाला maximum होगा उपर वाला minimum होगा तब minimum ही आईगी x equal to 1 by 2 रख तो यह तो गए चमझागी बाद? तो alpha तो यह आ गए आपका 2 अच्छा जहां तक बाद beta किये है तो beta के लिए हम ऐसे नीचे 1005 आ रहा है न तो उपर वाला सब को 1000 की form में लिए लिए 1005 की इसको क्या लिख दिया 1005 minus 3 तो यह न अगला 1005 minus 2 1005 minus 1 यह आ गया अगला 1005 plus 1 1005 plus 2 अगला 1005 plus 2 अगला 1005 plus 3 अपन 1 by 6 6 सक्स उपर ले जाओ इसा आ गया ठीक है? यहां लिखता हूं मैं यहांप है आ रहा ना? यहां लिखे ना आगे बीटा इक्वल टू कितना ऐसा 6 इंटू इसको इससे मल्टिप्लाई कर दे कितना आगा है? 1005 का स्क्वार minus 3 का स्क्वार और एक 1005 स्क्वार से डिवाइड कर देदे तो कितना आजाएगा फाइनली? 1 minus 3 upon अगला किता है अगला? ऐसी 2 वाला करेंगे तो 1 minus 2 upon और अगला कितना आजाएगा 1 minus 3 square लेने हैं 3 square लेने हैं सही है? अब देखो 1 में से इतना सब्स्ट्रेक्ट हुआ तो 0.9999 यह भी 0.999 यह भी 0.999 और तिनों को मल्टिप्लाई करेंगे तो भी 0.999 यह भी 0.999 को मल्टिप्लाई करेंगे तो 6 से तो 6 से यह 0.999 को मल्टिप्लाई करेंगे तो 6 से थोड़ा सा कम आए 5 point something आएगा तो greatest integer कितना हो गया? 5 आगया तो alpha आगया, beta आगया तो alpha plus beta तो कितना हो जाएगा? 7 7 लेके लो अच्छा, last second part इसकी range यह उनीची है इसका मतलब यह वाली value कहां से कहां तक जाएगा? minus 1 से बन जाएगे तो इसका मतलब minus 1 और sin of k cos 6 यह आगये, ठीक है? अच्छा, आप sin के वाली यहां से आथ को, इसका मतलब अंदर वाला? minus pi by 2 से plus pi by 2 तो minus pi by 2 से सही है? तो बताओ वे, के कित्ता होगा? सारा अनच्छी सारा बताओ, सोच के बताओ, इससना तो least integral value पूछी है ना? सारा अनच्छी सारा अनच्छी सारा वाला? तो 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 केसे? k, pi by 2 होते ही, setting होई सारी, तो इससे least integral value कित्ती होजाएगी फिर, वालेखे लिए, यह value आपके पस 2 पंची होजाएगी सही है? पेले लेकिना सब्सक्राइब ऐसे होजाएगी पहलाएगी पस्तित्क बताओ पेलाए घसे भाली तो आईकीक, ऊंची झाल